कृषि जनजातीय मंत्री रामलाल मारकंडा ने Kullu में पत्रकार वार्ता के दौरान कहा कि प्रदेश में 80 प्रतिशत आबादी कृषि व बागवानी पर निर्भर है, इसलिए ये बहुत आवश्यक है किसानों को हर संभव सुविधाएँ प्रदान की जाए। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के कारण किसानों के उत्पाद मंडियों तक पहुँचे, इसके लिए सरकार द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं। कृषि मंत्री रामलाल मारकंडा ने कहा कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने लॉकडाउन के कुछ दिन बाद ही कृषि कार्यों को करने की छूट देने का निर्णय लिया और साथ ही तैयार नकदी फसलों को मंडियों तक पहुँचाने के लिए परमिट जारी करवाएँ। कृषि कार्यों के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करने और मास्क अथवा फेस कवर का प्रयोग करने के लिए किसानों को प्रेरित किया गया है। उन्होंने कहा कि उत्पादों के विपणन के समय किसी प्रकार की असुविधा न हो, इसके लिए ट्रकों व मालवाहक वाहनों के लिए राष्ट्रीय राजमार्गों पर टायर पंचर अथवा वाहनों के वर्कशॉप और ढाबों को खोलने की अनुमति प्रदान की गई है। मार्कंडे ने कहा कि प्रदेश में भारी बारिश व ओलावृष्टि से 33 करोड़ रुपए के नुकसान का आंकलन किया गया है, जिसको मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने केंद्र सरकार को प्रेषित किया है। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन के चलते प्रदेश में बड़ी संख्या में किसानों की फसलों को बाजार नहीं मिल पाया और देश में होटल व व्यावसायिक संस्थानों के बंद होने से नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर से भी निवेदन किया गया है, जिसमें उनके दिशा निर्देशों पर किसानों की फसलों के नुकसान की विस्तृत रिपोर्ट तैयार की जा रही है। उन्होंने कहा कि सरकार किसानों की फसलों के नुकसान के लिए आगामी कैबिनेट में चर्चा करेगी। रामलाल मारकंडा ने बताया कि दिल्ली की आजादपुर मंडी केवल तीन घंटे खुली रहती थी, जिससे हिमाचल प्रदेश से जाने वाली नकदी फसलों को बेचने का समय नहीं मिल पा रहा था। मुख्यमंत्री ने और स्वयं उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से केंद्रीय कृषि मंत्री से आजादपुर मंडी को 24 घंटे खुला रखने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि आड़ती भी प्रदेश में नहीं आ रहे थे क्योंकि उन्हें उसके लिए शिमला में पहले पंजीकरण करवाना पड़ता था। मुख्यमंत्री ने उनके पुराने पंजीकरण का इस साल के लिए सीधे नवीनीकरण कर दिया है। वर्तमान में पर्याप्त संख्या में व्यापारी प्रदेश की नकदी फसलों को खरीदने के लिए आ रहे हैं। मारकंडा ने प्रदेश के सभी किसानों बागवानों से भारत सरकार द्वारा तैयार की गई किसान रथ ऐप को अपने मोबाइल फोन में डाउनलोड करने का आग्रह किया। उन्होंने ऐप पर कहा कि इस ऐप के साथ पाँच दशमलव सात शून्य लाख ट्रक, बीस हजार ट्रैक्टर और चौदह हजार वाणिज्यिक केंद्रों का पंजीकरण किया गया है। किसी किसान बागवान को अपने उत्पादों के विपणन के लिए ट्रक की जरूरत पड़े या फिर बिजाई के लिए ट्रैक्टर की या फिर कृषि कार्यों से जुड़े किसी उपकरण की आवश्यकता हो तो सीधे इस ऐप के माध्यम से घर बैठे प्राप्त कर सकते हैं।
हमारे लोगों ने शुरू से ही मोर्चाबंदी करके रखा है, पहरेदारी करके रखा है, उसको हम इस निरंतर जारी रखेंगे और जो है ये ये रास्ते हम खोलने वाले नहीं हैं, बहुत देरी से खोलेंगे और इन रास्तों में पुलिस की शाखाएँ चौकियाँ बिठा के रखा है हमने हर जगह और पुलिस वालों को मैंने कह दिया है कि बाहर का आदमी कोई नहीं आएगा तो इसको लाहौल स्पीति को बचा दिया। इसके बारे में हमने पूरे हिमाचल प्रदेश का हमने पूरा कंट्रोलिंग का कर रहे हैं, हम उसका जो है एक रिपोर्टिंग कर रहे हैं कि किस तरह से जो है रिपोर्ट कर रहे हैं कि कितने किसानों को कितना नुकसान हो चुका है, उसको भारत सरकार को भेजेंगे। भारत सरकार से हम कोशिश करेंगे, निवेदन करेंगे कि जो किसानों का जो है फसल बिकनी नहीं बिक पाया या ओलावृष्टि से बारिश से खराबी काफ़ी हुआ है। तैंतीस करोड़ का तो हमारे पास रिपोर्ट आ चुका है, जिसे नुकसान का जायजा लिया कि ओलावृष्टि बारिश से नुकसान हो गया है, परंतु जो है नहीं बिकने के कारण में उसका रिपोर्टिंग अलग से करें। उसको मैं माननीय मुख्यमंत्री महोदय से भी निवेदन किया है कि मुख्यमंत्री महोदय किसानों को बहुत नुकसान हो चुका है, ऐसे में हम कैसे भरपाई कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि इसको रिपोर्ट लाइए, केंद्र सरकार को भेजेंगे, केंद्र सरकार से भी निवेदन करेंगे किस तरह से हमें वो सहायता कर सकते हैं, कैसे हम किसानों को भरपाई कर सकते हैं, इसकी चिंता जरूर करेंगे। अगला कैबिनेट में मीटिंग में मैं निश्चित रूप से उठाना चाहूँगा और किसानों को हम कोशिश मैं कोशिश करूँगा कि कैसे उनको लाभ दे सके।
सिटी चैनल के लिए Kullu से Dalip Thakur की रिपोर्ट।